आजमगर के विदान सभा मेनगर के ग्राम सभा खजूरी में सुएल देवाती समाजपार्टी की जीला समिक्षा बैठक 2 दिशंबर 2023 को रखी गई थी जिसमें मुक्य अतिति आजमगर कौडिनेटर सिवेंदर बादूर सिंग और विशिष्ट अतिति मंडल अद्धेक्ष दिनेश राजबर है यह बैठक जीला उपादेक्ष लोटान राजबर के अवास पर और जीला अद्धेक्ष धर्मेंदर राजबर के नितोत में रखी गई थी इसमें स्वेल दे भारती समाज पार्टी के सभी पदा अदिकारी वकारे करता होने पार्टी को धार देने के लिए अपनी अपनी बात रखी पुर्वियनी उपर सतिश्चवान के साता जमगर उत्तर प्रदेश राज स्वेल दे भारती समाज पार्टी की आज बैठक की गई क्या कहना चाहेंगे इस बैठक को लेकर देखिए यह हम लोग की संगठन की बैसक है अगामी लोग सभा के चुनाओ को देखते हुए हमारे नेता मानियों प्रकास राजभर जी में उत्तर प्रदेश की असियो सीट को जीतने के लिए देश में मने ननेंद बोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंतरी बनाने के लिए हर लोग सभाज शेतर में समिक्षा बैठक हो रहे हैं तेखिए हम लोग के नेता मानियों प्रकास राजभर जी कहते हैं कि चुनाओ हम लोग असियो सीट पे लडेंगे सिंबल हमारा कितने पर चटता है तो जब बैठक होगी तो उसमें तय होगा वैसे हम लोग के दिमांग में है कि पांच लोग सभाजशेतर हम लोग चुनाओ लडेंगे अब जो हम लोग की सामत बन जाती है इंडिये गठवंधन में जो भी उस पे सामत बनेगी उसी पे हम लोग चुनाओ लडेंगे हम लोग की सीट की संख्या हम लोग के गठवंधन में आ ले नहीं और जो सांगठन की बात चल रहे हैं, सांगठन मजबूती के लिए उसको लेकर क्या कहेंगे। हमारा संगठन इतना मजबूत रहे कि आगामी पंचायच चुनाओं में हम लोग एक सांदार सफलतार जित करें। दलबदलू नहीं कहा जाएंगे। अगर आप मेरे नेता को दलबदलू कहना चाहते हैं, तो उतसे बड़े नेता दलबदलू नेता हैं। समझवादी पार्टी के नेता हैं। समझवादी पार्टी के नेता हैं।